हम लोगोंने आज सोब मिलके एक रियल चैलेंज लिया है डिटेल्स खार्गे जी ने आपको फूल फ्लेज़ेड नाम बताया लेकिन इसका सोट फॉर्मे होता है इंडिया Let us challenge इंडिया India, can you challenge इंडिया भाजपा, can you challenge इंडिया The other people can you challenge इंडिया So our challenge will be all focus, all publicity, all campaigning, all program It will be under the banner of India If anybody has a challenge, catch us if you can कोई आदमी कोई opposition को support करते है, opposition state को तो next day EDO, CBI और कोई चला जाता है और खाली धमक देता है हम 355 करेगा, हम 356 करेगा हम लोगों ने आज 420 कर दिया 420 कर दिया पॉलिटिकली जिसमें इंडिया जीतेगा, भाजपा हरेगा आज से 9 साल पहले इस देश के लोगों ने नरेंदर मोदी जी को भारी बहुमत दे के जिताया था इन 9 साल के अंदर उनके पास मौका था वो देश के लिए बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन इन 9 सालों में उन्होंने एक भी सेक्टर ऐसा नहीं है जिसमें हम कह सकें कि तरक्की हुई है हर सेक्टर को बरबाद करने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी इन्होंने एकनौमी बरबाद कर दी इन्होंने रेलवे बरबाद कर दी सारे एरपोर्ट बेच दिये इन्होंने जहाज बेच दिये आसमान बेच दिया धर्ती बेच दी पाताल बेच दिया सब कुछ इन्होंने अपने लोगों को बेच दिया कोई कसर नहीं छोड़ी तो आज ये 26 पार्टियां हम सब लोग अपने लिए एक अत्रित नहीं हुए हम देश को एक तरफ बचाना है जिस तरह से पूरे देश के अंदर नफरत फैलाई जा रही है उससे बचाना है और दूसरी तरफ एक नए भारत का सपना लेके हम सब लोगी कठे हुए हैं जिसमें हर युवा को रोजगार मिलना चाहिए हर गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए हर बिमार आदमी को अच्छा इलाज मिलना चाहिए यह सपना लेके हम सब लोगी कठे हुए हैं जहां पर ऐसा भारत होगा जहां सब सुक शान्ती होगी प्यार महबबत होगी और देश तरक्की करेगा ना कि देश के संसाधन जो है कुछ लोगों के लिए चंद लोगों के लिए लुटाए जाएंगे देखते होंगे पहले सवाल कई लोगों ने मुझे पुछा कि अलग अलग विचारधारा की लोग है राजनीती में विचारधारा तो अलग होनी चाहिए इसी को तो प्रजातंत्र मानते हैं लेकिन इसके बावजुद हम एक आये हैं क्योंकि आप लड़ाई सिर्फ हमारी प अचाना है और लड़ाई हमारी एक पालिटी की खिलाफ या एक व्यक्ति की खिलाफ नहीं है लड़ाई हमारी निती की खिलाफ है तानाचाही की खिलाफ है और जैसे एक जमाने में आजादी की लड़ाई हुई थी तो अब आजादी खत्रे में आई है तो इस आजादी के हम सब इखटा आये हैं और पक्का भरोसा है कि हम काम्याब रहेंगे हो जाएंगे और देश के जनता के मन में एक डर है कि अब क्या होगा तो हम इतना उनको एक ऐसास दिलाना चाहते हैं कि विश्वास दिलाना चाहते हैं डरो मत हम है हम है जैसे एक पिक्चर आए था मैं हून वैसे हम है ना Indian National Developmental Inclusive Alliance मतलब India लड़ाई NDA और इंडिया के बीच में है नरेंद्र मोधी जी और इंडिया के बीच में है उनकी विचारधारा और इंडिया के बीच में है आप जानते हो जब भी कोई हिंदुस्तान के सामने खड़ा होता है इंडिया के सामने खड़ा होता है तो जीत किसकी होती है